Good morning all of you students, आज हम हिंदी की पुस्तक पढ़ेंगे कक्षा तीम की, जिसका नाम है नविका, चलिए स्टुडेंस की स्टक खोलते हैं, यह स्टुडेंस हम पढ़ रहे हैं, पार्ट चार, तु कड़वा में मीचा, प्रिश संख्या तेईस और चुबिस स्टुडेंस मैं आपको कर क्या है, सभी पेड़ अपने आसपास के वातवन को शुड़ करते हैं, मेरी कड़वी, मेरी लकड़ी जलाने और ना जाने, कितने सामान बनाने के काम आती है, नी, मेरी भी लकड़ी बहुत उप्योगी है, मेरी तो पतियां भी बड़े काम आती हैं, उन्हें जलाने से मच् रखते हैं तो उनके बीच मेरी कुछ पतियां रख देते हैं इससे कपड़े सुरक्षित रहते हैं मेरी पतियां अनाच को भी कीडों से बचाती हैं यह तो तुम खिक कह रहे हैं सच में तुम्हारे फल फूल पतियां छाल और लकड़ी सभी बहुत कामके हैं नी भाई तुम यह उतने ही उपयोगी हो शुब अफसरों पर तुम्हारी पत्यां ही उपयोग की जाती हैं हावन में तुम्हारी लकड़ी ही प्रियोग होती है तुम्हारे रस से कई छीजे बनाई जाती हैं चली तुम संक्या अब हम चलते हैं 26 के ओर हां यह है तो है लेकिन तुम कड़वे होते हो होते वे भी बहुत कामकी हो मैं तो अभी तक अपने को ही सब कुछ समझ रहा था मुझे घमन नहीं करना चाहिए था नी घमन तो किसी को भी नहीं करना चाहिए भगवान से भगवाने संसार में ज तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो लोगों को चाहिए कि वे अपनी भलाई के लिए पेड़ पोधों की रक्षा करें तो स्टुडेंस इस पार्ट में यही बताया गया है कि हमें पेड़ पोधों की रक्षा करने चाहिए पेड़ पोधे चाहें वो कोई सा भी पेड़ पोधा क सब्सक्राइब एक गुन होते हैं जो हमारे लिए काफी कोई उप्योगी होते हैं तो सुट्डेंस ज्यादा से पेड़ पोदी लगाने चाहिए ठीक है इससे हर्याली रहती है और हमें बहुत चीची मिलती है पेड़ों के हमें बहुत फायदे होते हैं के स्टिडेंस चलिए अब इसके शब्दार पढ़ते हैं खूबियां गुण वावले ना समझ तचा खाई जाव शौक रोग विमारी शुट साथ अनोखा दूसरों से अलग सुरक्षित खत्रे से दूर हवन यग्य भलाई उपकाः तो स्टुदेंस यह हो गया कम्प्रीट अपका पाट आपको आपको यह पाट अच्छे समझ में आया होगा कि बाइ स्टुदेंस टेक केर स्टे से से शेफ और स्टे हैल जैं थैंक्यू पॉलिशनी वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट कीज़े